दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों यदि आपके पास आधार कार्ड है तो यह बेकार हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने किया है ऐलान। आपको बता दें कि अगर आपने भी प्लास्टिक की पीवीसी सीट पर आपने आधार कार्ड को लेमिनेशन करवाया है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि ऐसा करने के लिए यूआईडीएआई ने ट्वीट करके यह चेतावनी दी है। दोस्तों यूआईडीएआई ने ट्वीट करके चेतावनी कही है कि प्लास्टिक आधार कार्ड या आधार कार्ड पीवीसी कार्ड आज से वैलिड नहीं है। यूआईडीएआई का कहना है कि यदि आपके पास प्लास्टिक का आधार कार्ड है तो यह कार्ड पूरी तरीके से बेकार हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यूआईडीएआई ने इस कदम को उठाने के पीछे कई लोगों के निजी जानकारी को बचाया है। आपको बता दें कि यूआईडीएआई के अनुसार ऐसे कार्ड में यूजर्स आधार डिलीट में प्रोफाइल पर खतरा है। प्लास्टिक कार्ड पर काम नहीं करता है, इस पर दिया गया क्यूआर कोड डिस्फेक्शन हो जाता है। इसी के कारण इसके निजी जानकारी चोरी होने का खतरा, आपकी पर्सनल डिटेल को बिना किसी अनुमति के भी शेयर किया जा सकता है। यूआईडीएआई ने बयान में कहा है कि ओरिजिनल आधार कार्ड के अलावा एक साधारण पेज पर डाउनलोड किया गया आधार कार्ड और एमआर पूरी तरीके से वैलिड है, इसीलिए आपका स्मार्ट आधार कार्ड के चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है। जहां तक आपको कलर प्रिंटिंग की भी जरूरत नहीं है। साथ ही आपको अलग से आधार कार्ड लेमिनेशन या प्लास्टिक कार्ड करवाने की जरूरत नहीं है। अगर आपका खो जाता है तो आपके लिए मुफ्त hashtag Aadhaar card dot U I D I dot G O V dot I N पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद यूआईडीएआई ने लोगों को अलर्ट किया है कि अक्सर प्लास्टिक या पीवीसी कार्ड पर आधार की प्रिंटिंग के नाम पर यूजर से 50 से लेकर के 300 रुपया वसूले जा रहे हैं। इतना ही नहीं, कहीं लोगों को इससे ज्यादा भी पैसे लिए जा रहे हैं, जबकि इसका कोई जरूरत नहीं होता है। यूआईडीएआई ने लोगों के इस तरीके के दुकानदारों या लोगों से बचने और उनके झांसे में न आने की सलाह दी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर के सीआईएसएफ के बेस कैंप पर गोलीबारी, एक जवान शहीद और दो घायल। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल के हावड़ा से सटे बगनान में सीआईएसएफ के बेस कैंप पर गोलीबारी हुई है, जिसमें से एक जवान शहीद और दो घायल हुए हैं। आपको बता दें कि हावड़ा निर्वाचन क्षेत्र के लिए लोकसभा चुनाव से पहले केंद्रीय बलों की तैनाती की गई है। 6 मई को छठे चरण के लिए वहां पर मतदान होंगे। खबर है कि ये घटना ज्योतिषमिल गर्ल हाई स्कूल से सटे सीआईएसएफ के बेस कैंप पर हुई है। यहां चुनाव से पहले भेजे गए पैरामिलिट्री के जवानों को ठहराया गया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सुप्रीम कोर्ट का चुनाव आयोग को निर्देश, प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ शिकायतों पर सोमवार तक फैसला ले। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग से कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव आचार संहिता उल्लंघन से जुड़ी शिकायतों पर सोमवार तक फैसला ले। सुप्रीम कोर्ट ने यह याचिका कांग्रेस सांसद सुष्मिता देव के तरफ से दायर किया गया है। इसी याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट मंगलवार को निर्वाचन आयोग से जवाब मांगा था।
आयोग ने अपने जवाब में कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ चुनाव आचार संहिता उल्लंघन ग्यारह मामले में से दो मामलों की जांच के फैसला सुना चुकी है। चुनाव आयोग का जवाब के बाद आज कोर्ट ने कहा है कि प्रधानमंत्री से जुड़ी आचार संहिता उल्लंघन की शिकायतों पर सोमवार तक वो फैसला ले। इस याचिका में प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह पर आरोप लगाया गया है कि इन दिनों कथित रूप से नफरत फैलाने वाले भाषण देने और राजनीतिक प्रचार में सैन्य बलों का उपयोग करके आचार संहिता का उल्लंघन किया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सांप से खेलना प्रियंका गांधी को पड़ गया है भारी, चुनाव आयोग जाएगा पेटा। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के रायबरेली लोकसभा क्षेत्र से चुनाव प्रचार के दौरान कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा सांप से खेलती हुई दिखी थी। प्रियंका के सपेरों की चर्चा और सांप को अपने हाथ में उठाया था। प्रियंका का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, किंतु ये उनकी चिंता को बढ़ा सकता है। अब इस पर जानवरों की रक्षा के लिए कार्य करने वाली संस्था पेटा ने प्रियंका गांधी को इस वीडियो पर आपत्ति दर्ज की है और इसके खिलाफ चुनाव आयोग भी वो जा सकती है। आपको बताते हैं कि पेटा के प्रतिनिधि का कहना है कि वह इस मामले में निर्वाचन आयोग जाएगा। उसकी दलील है कि आचार संहिता के अनुसार जानवरों का प्रचार में उपयोग नहीं किया जा सकता है, जबकि प्रियंका गांधी ने सांप के साथ प्रचार के दौरान तस्वीर भी खिंचाई थी। हालांकि उसका ये कहना है कि प्रियंका गांधी ने अपने किसी वाइल्ड लाइफ एक्ट का उल्लंघन नहीं किया है। वहीं कांग्रेस सूत्रों की यदि माने तो प्रियंका गांधी कोई चुनाव प्रचार नहीं कर रही थी, बल्कि सपेरों के साथ चर्चा कर रही थी। उल्लेखनीय बात यह है कि आचार संहिता के नियमों के अनुसार प्रचार या मतदान को लुभाने के लिए किसी जानवरों की तस्वीर या जानवर का उपयोग नहीं किया जा सकता है। दरअसल गुरुवार को जब प्रियंका गांधी रायबरेली में प्रचार कर रही थी, इस दौरान वे एक सपेरे से मिली और उसके पास जो सांप थे उसके बारे में उन्होंने जानकारी ली। इस दौरान प्रियंका गांधी ने सांप को अपने हाथ में उठा लिया था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला का दावा, यूपीए सरकार के दौरान छह बार सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, देश भर में चुनावी माहौल है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी हर रैली में सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक का जिक्र करते हुए हैं। पूर्व की कांग्रेस सरकार द्वारा आतंकवाद के खिलाफ ठोस कदम न उठाने का आरोप लगा रहे हैं। इस आरोप को जवाब देते हुए चुनावी माहौल के बीच कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला का दावा किया है कि उन्होंने यूपीए सरकार के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ छह बार सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया है, जबकि अटल बिहारी सरकार ने दो बार सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दिल्ली में गुटखे, पान मसाले और तंबाकू के निर्माण बिक्री पर प्रतिबंध एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। जी हां दोस्तों, दिल्ली सरकार ने गुटखे, पान मसाले, तंबाकू और अन्य तंबाकू उत्पादों के निर्माण, भंडारण, बिक्री या वितरण पर प्रतिबंध को एक साल के लिए बढ़ा दिया है। खाद्य सुरक्षा विभाग ने इन उत्पादों पर प्रतिबंध की अवधि बढ़ाने के संबंध में एक अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना खाद्य सुरक्षा आयुक्त एल आर गर्ग द्वारा जारी की गई है। इन्होंने कहा है कि राज-, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में आयुक्त खाद्य सुरक्षा के जन स्वास्थ्य के हित में राष्ट्रीय राजधानी में तंबाकू के निर्माण, भंडारण, वितरण या बिक्री पर प्रतिबंध को एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। हालांकि सिगरेट इस प्रकार पर प्रतिबंध के लिए लागू नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर के बुर्के पर प्रतिबंध से आपत्ति नहीं, लेकिन मतदान से पहले घूंघट पर भी लगे पाबंदी, जावेद अख्तर का कहना है। जी हाँ दोस्तों, मशहूर गीतकार जावेद अख्तर ने कहा है कि देश में बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने पर मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन केंद्र सरकार राजस्थान में छह मई को होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले मतदान के पहले घूंघट प्रथा पर प्रतिबंध लगाए। शिवसेना द्वारा देश के बुर्के पर प्रतिबंध की मांग को लेकर के पूछे गए सवाल पर जावेद अख्तर ने कहा है कि भैया, बुरके पर मेरा नॉलेज बहुत कम है, इसकी वजह से जिस घर में मैं रहता हूं वहां कामकाजी महिलाएं थी, मैंने तो कभी उनके घर में बुर्का नहीं देखा। उन्होंने कहा है कि इराक बड़ा मुस्लिम कट्टर देश है, लेकिन वहां पर औरतें चेहरे को कवर नहीं करती। श्रीलंका में जो कानून आया है उसमें यह है कि आप चेहरा कवर नहीं कर सकते हैं, बुर्का पहनो लेकिन चेहरा ढकना नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आगे उन्होंने कहा है कि भारत पर अगर बुर्के पर प्रतिबंध लगाने वाला कानून आते हैं, अगर किसी की राय है तो मुझे यह आपत्ति नहीं है, लेकिन इससे पहले कि राजस्थान में आखिरी मतदान हो जाए, इस पर केंद्र सरकार को ऐलान करना पड़ेगा कि राजस्थान में कोई घूंघट नहीं लगा सके। उन्होंने कहा है कि मुझे लगता है कि घूंघट भी हट जाए और बुर्का भी हट जाए, मुझे बहुत खुशी होगी।